योतम हैं उम्र अठाइस वर्ष समेर अल तलालका उम्र पच्छिस वर्ष अलोन शम्रिच उम्र छबीस वर्ष तीनों योख हमास के आतंकवादी नहीं है, फिलिस्तीनी नहीं है, बलकि इस्रेली है, इस्रेल की सेना ने अपने ही तीन नागरुपों को गोली मार दे क्यूं, कहां और कब की डीटेल आपकी स्क्रीन पर है हम इस घटना के जिम्मेदारी लेते हैं, घाजा सिटी के शेजया इलाके में एक ग्राउंट ओपरेशन के दौरान सैनिकों को लगा, कि ये लोग उनके लिए खत्र हैं, गोली मारने के बाद जब शबों के बास पहुँचे, तो मारे गए लोगों की पहचान के बारे में सं होई है, इन तीनों युवकों का साथ अक्टूबर को हमास के हमले के दौरान इसरेल से अपहरन कर लिया गया था, शोजाया में जब इसरेल सेना ने फारिंग करनी शुरू की तो इसरेल के ही तीनों बंधक चपेट में आ गये और मारे गये, अब आलम ये है कि इसरेल में हं गामा पसरा है, नाराज लोगों ने तेल अवीब में इसरेली सेना के हेटकौर्टर्स के बाहर प्रदर्शन किया है, लोग हाथों में बंधकों की तस्वीर लिए और दिल में दर्द लिए अपनों को जल्दी से जल्दी छोड़ाने के लिए प्रदर्शन कर रहे हैं, क्यो क्योंकि इसरेली डिफेंस पोर्स यानि आईडियफ से हो गई है बड़ी चूँ, इसरेली डिफेंस पोर्स जमीन पर गाजा को जला रहा है, इंच दर इंच हमास के लड़ाकों की तलाश कर रहा है, जो मिलकर उन्हें ठिकाने लगा रहा है, लेकिन इसी दोरान एक ऐसी गटना हुई है जिससे पूरा इसरेल बेनम नेतनियाहु के खिलाफ देखने लगा है, इस घटना के बाद तेल अवीब से लेकर वशिंटन तक हाय तौबा मची है, क्योंकि इसरेली डिफेंस पोर्स ने एक हमले में तीन बंदकों को मार डाला है, हमास की कैद में छटपट युद्ध में गालती होना सामान में घटना है, लेकिन तीन बंदकों के मारे जाने से इसरेल की जनता गुस्से में देख रही है, 7 अक्टूबर को हमास ने इसरेल के 240 लोगों को बंदक बना लिया था, युद्ध विराम के दौरान हमास ने 105 बंदकों को छोड़ा, इसके बाद कहा गया कि हमास के कबजे में अभी भी 137 बंदक बचे होए हैं, जिसे छोड़ाया जाना है, अब खबर आ रही है कि बंदको के हत्या से इसरेल को बचना चाहिए, लेकिन समस्या ये है कि युद्ध और बंदकों की रहाई एक साथ नहीं हो सकती, इसलिए हमास युद्ध विराम चाहता है, और इसरेल इस युद्ध विराम के लिए राजी नहीं है, इस बीच बंदकों की जान हमास की बंदू की गोल अमेरिका की ये चिंता इसलिए है क्योंकि अमेरिका के संग के कारण ही इसरेल पूरे अरब वर्ल को चैलेंज करते हुए घाजा में बंबारी कर रहा है। अमेरिका ने दो टोक क्लियर कर दिया है कि इसरेल को चुनिंडा ठिकानों पर हमले करने चाहिए। अमेरिका इसरेल को बेहद सस्ते और हर सम्माव हत्यार सप्लाई नहीं करते है। लहाजा आम फिलिस्तीनियों की मौत पर बाइडन के आंसू घड़िया ली है। जिनका जमीनी युद्ध से कोई सरोकार नहीं। अमेरिका कल भी इसरेल के साथ था। आज भी है और कल भी रहेगा। इसकी गैरंटी है। क्यों? अमेरिका की क्या मजबूरी है? इसे विस्तार से आगे बताएंगे। अभी इसरेल के नागरिकों के एक और प्रदर्शन की तस्वीरें देखें। इन लोगों की मांग है कि युद्ध विराम ततकाल लागू हो। युद्ध शुरू होने के बाद से ही अब तक इसरेल के हमले में घाजा में कम से कम 18,700 फिलिस्तीनियों की मौत होई है। जिसमें महिलाएं और बच्चे भी शामिल है। खायलों की संख्या 51,000 के गरीब है। सिर्फ 24 घंटे में इसरेल ने हमास के 10 और लड़ाकों को मारने का दाबा किया है। वहीं हमास के हमले में 1400 इसरेली मारे गये हैं। इसरेल के प्रदहन मंतरी बैनमिन नेतनियाहू को अमेरिका की नई सला सुने है। अमेरिका क्या चाहता है। युद्ध की दशा और दिशा पर उसका कोई असर नहीं देख रहा। इसरेल और हमास के बीच शान्ती की कोई गुंजाइश नज़र नहीं आ रही। इसरेली सेना के विमान लगातार हमास के नियंतरन वाले घाजा पट्टी में बम बरसा रहे हैं। युद्ध की वज़े से मासूमों को जान गवानी पड़ रही है। संयुक्त राश्ट में फिलिस्तीन के मिशन ने कहा है कि इसरेल को अपने अवैद व्योहार को लेकर नतीजे भुगतने का डर नहीं है। मिशन ने सुरक्षा परिशद से कहा है कि इसरेल के खिलाफ का रिवाई की ज़रे। इसका कहना है कि युद्ध विराम की मांग के बाद भी इसरेल अंतराश्टिया कानून तोड़कर काम कर रहा है। अमेरिका के एनसे जैक सुलिवन ने फिलिस्तीनी अथौर्टी के राश्रवती महमूद अब्बास से बात की है। इस दोरान घाजा में लोगों को भेजी जाने वाली मानवीय मदद को बढ़ाने पर चर्चा हुई है। इस मुलाकात में आम नागरिकों की सुरक्षा को बढ़ाने पर भी जोर दिया गया। लेकिन इस जोर का नतीज़ा निकलता नहीं देख रहा है। विश्रो स्वास्ति संगठन ने घाजा के हेल्थ सेस्टम के बरबाद होने पर चिंता जदाई है। घाजा में 36 अस्पताल थे जिन में से सिर्फ 11 ही कुछ हद तक काम कर रहे हैं। इन अस्पतालों में 50,000 से जादा घालों का इलाज चल रहा है। साथ अक्टूबर से अब तक इस्रेल ने घाजा में 22,000 से जादा ठिकानों पर बंबारी की है। इसकी वज़ा से 19,000,000 फिलिस्तिनी बेखर हो गए हैं। जो घाजा के अबादी का 85,000 फीस्दी हिस्सा है। बेखर होए लोगों को सर्दी और बारिश जैसे बुरे हालातों का सामना करना पड़ रहा है। संयोक्त राश्टल से लेकर पूरे अरब वर्ल्ड में एक भी देश ऐसा नहीं निकला जो इस्रेल को आम फिलिस्तिनीों के किलिंग से रोक सके। हलाकि किलिंग रोकना तो धूर, इरान जैसे देश ने तो हमास का साथ देने से ही इंकार कर दिया। लेबनान के हेजबुल्ला के हमले और यमन से हूथी विद्रोहियों के हमले इस्रेल युद में एक डिगरी भर का फर्क नहीं ला सकते। कहा जा रहा है कि घाजा में हमास के लड़ाकों के सम्क्याज ज्यादा से ज्यादा होगी तो 40,000 होगी लेकिन मौत और मातम पूरा घाजा भूग रहा है।